बॉलिवुड की फिल्मों में डैंस का होना बहुत जरूरी है गानों के साथ-साथ फिल्मों में डैंस भी उतनी ही एहमियत रखता है जितनी की गानों की होती है आपने फिल्मों में हीरो और हीरो इनको काफी नाचते हो देखा होगा लेकिन क्या आपको मालूम है इनके इतने बहतुरीन डांस के पीछे कुरियोग्राफर का हाथ होता है लेकिन आज हम आपको बॉलिवूड के एक ऐसे बड़े कुरियोग्राफर के बारे में बताएंगी जिनकी पत्नी दिखने में बॉलिवूड की किसी एक्टरस से कम नहीं है जी हाँ दोस्तों आज हम आपको बॉलिवूड के सबसे मशूर कुरियोग्राफर गणी शाचारी की पत्नी से रूबरू करवाने वाले हैं कैसे दिखती है गणिश आचारे की पत्नी जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें बॉलुविड के इतने बड़े कोरियोग्राफर के लिए एक लाइक तो बनता ही है 14 जून 1971 में जन्म लेने वाले गणिश आचारे का नाम आज बॉलुविड के काफी बड़े कोरियोग्राफर में माना जाता है और अभी हाल ही में इनकी एक तस्वीर वाइरल हुई जिसमें इन्होंने अपना वजन काफी ज्यादा कम कर लिया एक इंटर्व्यू के दोरान गणिश आचारे ने बताया कि ज्यादा वजन में भी मैं डांस करता था लेकिन अब मेरी एनरजी डबल हो गई है गणिश आचारे की पिता की माउत के बाद घर में पैसों की दिक्कतों के चलते गणिश ने पनी पढ़ाई छोड़ कर डांस सीखना शुरू किया और महज 12 साल की उमर में उन्होंने कड़ी मेहनत कर डांस अकडमी खोली और महज 19 साल की उमर में वो एक बहतरी डांस कोरियगरफर बन गए वहीं अगर हम बात करें गणिश आचारे की पत्नी की तो उनकी पत्नी का नाम विधी आचारे है और दिखने में बेहती खुबसूरत है बहुती कम लोग जानते हैं कि विधी ने फिल्म हेब रो में काम किया है और बॉलिवड में भी विधी बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती है आप इनकी तस्वीर देखकर खुदी अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितने खुबसूरत है दोस्तों आपको गणेश आचारी की पतनी दिखने में कैसी लगे है मैं कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट करके ज़रू बताएं और साथ ही बॉलिवड की ऐसी ही मसालेदार खबरों से जड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रू कर लें